Hello friends, आई हम इस प्रद्म को solve करते है Question क्या कहता है The digit at unit place of numbers 1570 square plus 1571 square plus 1572 square plus 1573 square is क्या कह रहा है कि unit digit पे कौन सा number होगा जब हम 1570 k2 को add करेंगे 1571 k2 में फिर add करेंगे 1572 k2 में और फिर add करेंगे 1573 k2 में तो हमें unit place की digit बतानी है तो हमें बाकी चीज़ों से ज़ाद मतलब नहीं है हम यहाँ पे भी सिर्फ unit place की ही value लेंगे और उनका square करेंगे तो यहाँ पे 0 का square है plus 1 का square दूसरे वाले में plus 2 का square तीसरे वाले में plus 3 का square चौथे वाले में तो यह हमें क्या देने वाला है यह हमें 0 ही देने वाला है plus 1 का square क्या होता है 1 ही होता है 2 का स्क्वाइर क्या होगा 4 और इसी तरीके से 3 का स्क्वाइर क्या होगा 9 अब हम इसको एड करेंगे तो हमें क्या वैलू मिलने वाली है 1 प्लस 4 5 और 9 14 लास्ट में जो डिजेट आएगी वो क्या आएगी 4 इस प्वेश्चन का साही आंसर है वो है पूर जो होगा वो यूनिट प्लेस पे डिजेट होगी जब हम इन सारी वैलूस को एड करेंगे